ऑक्सीजन सिलेंडर में हो रही कालाबाजारी के खिलाफ अब प्रशासन ने सख्त रुख अपनाना शुरू कर दिया है। कटिहार रेलवे स्टेशन पर रविवार देर शाम लोकमान्य तिलक एक्सप्रेस ट्रेन से लाए गए 226 ऑक्सीजन सिलेंडर पुलिस ने जब्त किए हैं। जिला प्रशासन को ऑक्सीजन सिलेंडर की अवैध रूप से लाए जाने की गुप्त सूचना मिली थी। इसके बाद आनन फानन में डीएम उदयन मिश्रा ने एसडीएम शंकर शरण ओमी के नेतृत्व में जांच टीम गठित कर फौरन कार्रवाई का निर्देश दिया। पुलिस ने पांच आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज किया है। वहीं इस मामले में एक आरोपी को गिरफ्तार भी किया गया है। वहीं इस मामले में जानकारी देते हुए ऑक्सीजन सिलेंडर जांच को पहुंचे सहायक औषधि निरीक्षक सुभाष चंद्रा ने बताया कि सभी सिलेंडरों की जांच में ये पाया गया कि सभी खाली हैं और इसकी जांच चल रही है।
क्या मिला ये जो जांच हुआ है सिलेंडर वगैरह क्या स्थिति को पाया गया?
ये एम्प्टी सिलेंडर्स है बस, गैस सिलेंडर्स है।
अच्छा उसमें क्या ऑक्सीजन पर्पस में यूज होना था क्या?
ऑफकोर्स सिलेंडर है तो ऑक्सीजन इस समय में हम लोग यही मान, मान के चल सकते हैं कि पैंडेमिक के इतने मात्रा में आया तो फॉर ऑक्सीजन के लिए ही आ रहा होगा, लेकिन अभी इस्टेब्लिश नहीं हुआ, स्थापित नहीं हो सका किनका है क्या है नहीं है कुछ नहीं है।
जी।
ये तो
आमतौर पर वजन कितना होना चाहिए इस इस तरह का सिलेंडर का?
दस कितना होना चाहिए?
वजन क्या होता है?
दस कैपेसिटी, गैस का एक के जी कैपेसिटी है, सिलेंडर का वजन दस किलो होगा।
एक एक के जी कैपेसिटी है इसका।
अच्छा तो उससे कम पाया गया है। मोटा मोटी सबका जाँच किया गया।
हाँ हाँ कम।
परिचय दीजिए सर।
सुभाष चंद्रा, सहायक औषधि नियंत्रक, कटिहार।
सभी जब्त ऑक्सीजन सिलेंडर 6 किलोग्राम के हैं। खास बात यह है कि इतने बड़े ऑक्सीजन सिलेंडर की बरामदगी पर अभी तक किसी ने भी दावेदारी पेश नहीं की है। फिलहाल पुलिस मामले की जांच में जुट गई है। हाल ही में राज्य के सबसे बड़े अस्पताल पीएमसीएच पर आरोप लगे हैं कि यहां कागजों पर मरीजों की संख्या से ज्यादा कहीं ऑक्सीजन की खपत दिखाई गई। अब देखना दिलचस्प होगा कि कोरोना महामारी के बीच सांसों की कालाबाजारी करने वाले गुनाहगार कब तक सलाखों के अंदर जा पाते हैं। कटिहार से राजीव कुमार की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को Subscribe करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।